अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel Sadiya easy recipe. आज आप लोगों के लिए एक कप सूजी से मैं बहुत ही ज़बरदस्त वाला बिस्किट की रेसिपी लेके आई हूँ। सिर्फ 10 मिनट में ही ये बिस्किट बनके तैयार हो जाता है। बनाना बहुत ही ईजी है, खाने में बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद वाली ये बिस्किट ज़रूर आप लोग एक बार ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को ये वाला रेसिपी कैसा लगा है। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए फिर वीडियो को शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो सबसे पहले एक बाउल ले लिया है मैंने, उस पर डाल दूँगी मैं एक अंडा। एक अंडे से ही मैं बिस्किट बनाऊँगी, एक अंडे से ही बहुत सारा बिस्किट बन जाता है। ये थोड़ा बड़े साइज़ का बिस्किट मैं बना रही हूँ, आप लोग चाहते हैं थोड़ा छोटा साइज़ का भी बना सकते हैं तो और भी ज़्यादा बिस्किट बन के तैयार हो जाएगा। एक अंडे में यहाँ पर मैं करीबन डाल दूँगी साठ ग्राम चीनी। वज़न में ये साठ ग्राम चीनी है। अगर आप लोग ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा भी इसमें डाल सकते हैं, पर मैं जो है यहाँ पर चीनी नहीं डालूंगी, मैं चीनी का पाउडर डालूंगी ताकि जो है चीनी बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाए। आप लोग चीनी भी डाल सकते हैं, चीनी डालेंगे तो अंडे में जो है फेंटने में बहुत ही टाइम लगेगा, इसके लिए मैं जो है उसी चीनी को मैं पाउडर करके एक कप इस पर डाल देती हूँ। अब जो है चीनी और अंडे को इसके अंदर बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना है ताकि ये बिल्कुल एक क्रीमी फॉर्म में जब तक कि नहीं आता तब तक आप लोगों को इसको फेंट लेना है। जितना अच्छा फेंटेंगे बिस्किट आप लोगों का उतना ही अच्छा बनेगा। तो चलिए इसको फेंट लेते हैं बहुत ही अच्छी तरह से, करीबन दो से तीन मिनट तक घड़ी को देख के इतना फेंटना है आप लोगों को। तो देख सकते हैं दो मिनट यहाँ पर हो गया है, इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है, आप लोग देख ही सकते हैं लाइट थोड़ा सा कलर हो गया है। अब इस पे डाल देना है हमको चार चम्मच रिफाइंड ऑयल, जो चाय का चम्मच रहता है उससे ही चार चम्मच रिफाइंड ऑयल इस पे डाल दें और रिफाइंड ऑयल को डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। बस दस से बीस सेकंड तक इसको मिक्स करेंगे तो तुरंत ही मिक्स हो जाता है। अब एक पिंच नमक डालना है, नमक ज़रूर डालिए, नमक डालेंगे तो फिर बिस्किट बहुत ही अच्छा बनेगा। तो चलिए मिक्स करते हैं, लगातार इसको चलाते हुए मिक्स कर देते हैं। इसको भी डाल के और भी अच्छा से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद फ्लेवर के लिए थोड़ा सा वैनिला एसेंस मैं डाल देती हूँ, क्योंकि अंडा है यहाँ पर, इसीलिए वैनिला एसेंस को मैं ज़रूर डालूँगी। आप लोग बिना अंडे वाले बिस्किट अगर देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे है, आप लोग जाके उसको भी देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और वो भी बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। मेरे चैनल पे बहुत सारा अलग अलग बिस्किट की रेसिपी है फ्रेंड, आप लोग को पसंद है तो आप लोग ज़रूर उसको देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल फेंट लिया है। अभी बिल्कुल इस तरीके क्रीमी फॉर्म में जब तक नहीं आता तब तक फेंट लेना है। जैसे हो जाएगा तुरंत इस पर डाल देना है हमको एक कप सूजी। यहाँ पर सूजी जो है वज़न में डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के आसपास है। तो आप लोग जो है इतना सूजी एक अंडे के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। 200 ग्राम सूजी एक अंडे के लिए इस्तेमाल होता है। तो सूजी को डाल के अभी बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करें जब तक कि इसमें जो है और इसको जो है आप लोग को थोड़ा सा रख देना है ढक के ताकि ये जो है ना सूजी थोड़ा सा फूल जाए। जब तक कि फूलेगा नहीं तो बिस्किट भी अच्छा नहीं बनेगा आप लोगों का। तो चलिए इसको और थोड़ा सा सूजी यहाँ पर मैंने डाल दिया है क्योंकि थोड़ा थोड़ा गीला गीला लग रहा था, आप लोगों को डो के फॉर्म में लाना है। आप लोगों का बिस्किट अगर देखेंगे आप लोग फ्राई करते वक्त टूट रही है तो आप लोग जो है थोड़ा सा दो से चार चम्मच इसमें मैदा भी डाल सकते हैं। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम बना रहे हैं, क्वांटिटी नहीं समझ रहा है तो थोड़ा सा मैदा ज़रूर इस पर डाल के थोड़ा डो के फॉर्म में बना लें। थोड़ा सा हार्ड वाला डो बनाएं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट यहाँ पर डो नहीं बनाना है। सॉफ्ट डो अगर बनाएंगे तो फिर बिस्किट फ्राई करते वक्त टूट जाएगा। तो यहाँ पर जो है देख सकते हैं हमारा मिक्सचर बहुत ही अच्छी तरह से बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप लोग अगर इस स्टेप को फॉलो करके बनाएंगे तो फ्रेंड बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी मैं ढक के छोड़ दिया था करीबन 10 से 15 मिनट तक और सूजी जो है बहुत ही अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है और सूजी थोड़ा थोड़ा फूल गया है। अब हाथों में थोड़ा थोड़ा तेल लेना है, तेल लेके गोल गोल सिर्फ सिंपल बिस्कुट इसमें तैयार आप लोगों को कर लेना है। और इसको जो है आप लोगों को बना बना के रखना नहीं है, बना बना के तुरंत ही आप लोगों को फ्राई करने के प्रोसेस में चले जाना है। तो चलिए इसको जो है मैं दोनों हाथ में थोड़ा तेल लगा के थोड़ा सा गोल गोल शेप अच्छी तरह से दे देती हूँ। जितना अच्छी तरह से आप लोग शेप देंगे उतना ही जो है खूबसूरत आप लोगों का बिस्किट जो है तैयार हो जाएगा। खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि बच्चे से लेके बड़े सभी ये बिस्किट को पसंद करेंगे। आप लोग यकीन नहीं होता तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। पैन में यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है। अभी जो एक एक करके सभी बिस्किट को इसके अंदर मैं डालते जाऊँगी और डालने के बाद जो है इसको medium flame, high medium flame करते हुए इसको जो है फ्राई करूँगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर सभी बिस्किट मैंने डाल दिया है और इसको जैसे ही एक तरफ से कलर चेंजिंग होगा इसको आप लोगों को अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेना है बिस्किट को। बहुत ईजीली इसको फ्राई करना और इसको कलर बहुत ही डार्क नहीं करना है, थोड़ा सा ध्यान रखना है। आप लोग बनाते वक्त बिस्किट के बिल्कुल पास ही रहना ताकि बिस्किट आप लोगों का जल ना जाए। जितना नहीं जलेगा उतना टेस्टी ज़्यादा लगता है खाने में। क्रंची क्रंची मीडियम फ्लेम करके आप लोग फ्राई करना, इसको हाई फ्लेम करके बिल्कुल नहीं फ्राई करना है। टेस्टी बहुत ही लगता है खाने में और चाय के साथ या फिर आप लोग ऐसे भी ये बिस्किट को खा सकते हैं। घर पे बना के इसको स्टोर भी कर सकते हैं बहुत दिन तक, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। सिर्फ इसको जो है अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम करते हुए अच्छी तरह से पका लेना है। हाई फ्लेम करके पकाएंगे तो फिर ये वाला जो है अंदर से नहीं पकेगा, सिर्फ ऊपर से ही कलर आ जाएगा।
तो यहाँ पर बाकी थोड़ा सा तेल बचा हुआ है, उसमें मैं जो है थोड़ा सा बिस्किट डाल दूँगी। इसी प्रोसेस करते हुए सभी बिस्किट को मैं फ्राई कर लूँगी फ्रेंड। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है, खाने में ज़बरदस्त स्वाद है। बस एक कप सूजी से ही इतना सारा आप लोग जो है बिस्किट बना के तैयार कर सकते हैं। वीडियो कैसा लग रहा है फ्रेंड ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें फ्रेंड, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही में बेल को ऑन करना ताकि इसी तरीके का रेसिपी आप लोगों को जो है बहुत ही जल्दी से जल्दी मिलती रहे। तो सभी बिस्किट को मैं निकाल लेती हूँ। निकाल के इसका तेल थोड़ा थोड़ा निकाल के फिर जो है मैं इसको जो है किचन पेपर में निकालूँगी, मैं टिश्यू पेपर में। उसके बाद इसको स्टोर करके डब्बे में भर के रख दूँगी। ये बहुत दिन तक रहता है, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट पे बताइएगा और लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। मिलेंगे इसी तरीके का रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।